एक क्वेश्चन सेटल करते हैं, इसमें ये एक डाउट आया है जो मठपाल ने पूछा है। इसमें कह रहे हैं कि दो आइडेंटिकल आइसोसेलेस प्रिज्म है, ठीक है, दो प्रिज्म है, आइडेंटिकल आइसोसेलेस प्रिज्म है, और उनको इस तरह से रखा गया, एक के ऊपर एक इस तरह से रखा गया। स्मॉल एंगल, उनका जो एंगल ऑफ प्रिज्म है वो स्मॉल एंगल ए दिया हुआ है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है, और उनको दोनों को बेस जो है वो एक दूसरे पे टच करता हुआ इस तरह से रखा है। सिस्टम जो है वो एक क्रूड converging lens की तरह बिहेव कर रहा है, एक पैरेलल लाइट रे आ रही हैं जो कि बीच वाले बेस वाली लाइन से एच हाइट पे आ रही है, ये वाली लाइट रे एक ऊपर आ रही है एक नीचे आ रही है। तो इस सिस्टम की फोकल लेंथ हमसे निकालने के लिए बोला है कि फोकल लेंथ क्या होगी इसकी, ठीक है। तो हम डायग्राम दोबारा से बनाएंगे। कुछ इस तरह की सिचुएशन है। ये मान लिया एक ट्राइंगल है, एक क्रूड डायग्राम बनाते हैं, एक ट्राइंगल ये है और एक ट्राइंगल ये है, ये आपकी बेस वाली लाइन है और एक लाइट रे यहाँ ऊपर आ रही है इस तरह से, इस लाइन के पैरेलल। ये जो डॉटेड लाइन मैं बना रहा हूँ ये आपकी प्रिंसिपल एक्सिस की तरह काम करेगी, ठीक है। और ये थिन प्रिज्म है तो ये इसको डेविएट करेगा लाइट रे को, तो यहाँ से जब लाइट रे डेविएट होकर निकलेगी तो इस तरह से बेंड हो जाएगी इस तरह से। इसी तरह से यहाँ पे नीचे जो एक लाइट रे आ रही है, सिमेट्रिक सिचुएशन है, तो ये भी यहाँ पे इस तरह से बेंड होगी और ये यहाँ पे जाके मीट कर जाएगी कुछ इस तरह से। और ये पॉइंट जो होगा वो इसका फोकस बनेगा। हमें ये फोकल लेंथ ही फाइंड करनी है कितनी होगी, ठीक है। तो जरा समझिए, आपको पहले मुझे ये फाइंड करना है कि ये इंसिडेंट रे की डायरेक्शन है, ये इंसिडेंट रे की डायरेक्शन है और ये लाइट रे डेविएट हो गई। तो ये जो एंगल ऑफ डेविएशन जो होगा थिन प्रिज्म के लिए, जो एंगल ऑफ डेविएशन होता है डेल्टा, वो कितना होगा? तो थिन प्रिज्म के लिए एंगल ऑफ डेविएशन होता है mu minus one into A. तो अगर ये एंगल डेल्टा है तो ये वाला एंगल भी क्या हो जाएगा, डेल्टा। और ये जो हाइट, ये आपको हाइट दी हुई है एच, और यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है वही फोकल लेंथ के बराबर होगी। तो बस खत्म हो गया। टेन थीटा कितना बनने वाला है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो टेन डेल्टा अगर मैं लिखूं तो ये आ जाएगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो यहाँ से अगर हम फोकल लेंथ निकालेंगे तो ये किसके बराबर आ जाएगा, एच अपॉन टेन डेल्टा, ठीक। और जब एंगल ऑफ डेविएशन स्मॉल होगा, क्योंकि थिन प्रिज्म है तो एंगल ऑफ डेविएशन भी स्मॉल होगा, तो tan delta sine delta delta ये सब बराबर हो जाते हैं। तो इसी को आप ले सकते हो एच अपॉन डेल्टा। और डेल्टा की वैल्यू जो है वो क्या है, वो है mu minus one into A. So focal length will be H upon mu minus one into A. तो जो क्रूड converging lens जैसे बिहेव कर रहा है ये दोनों प्रिज्म का ये सेटअप, थिन प्रिज्म का ये सेटअप क्रूड, क्रूड converging lens की तरह बिहेव कर रहा है, तो उस converging lens की जो फोकल लेंथ होगी वो आपकी आ जाएगी H upon mu minus one into A. A क्या है, ए ये एंगल ऑफ प्रिज्म है, ये, ये जो एंगल होगा ये क्या बनेगा आपका ए। क्लियर।